काजू कतली खाना तो सबको बहुत पसंद होता है, लेकिन आज हम बनाएंगे peanut katli. बहुत ही आसान सी रेसिपी है और घर के सामानों से आप इसे आसानी से बना सकते हैं। एक ही बार में बिल्कुल परफेक्ट आएगी ये, देख सकते हैं आप।
स्वागत है आपका Reema's North and South Kitchen में। तो आइए आज की रेसिपी को हम शुरू करते हैं।
peanut katli बनाने के लिए मैंने गैस पर पैन को रख दिया है गर्म होने के लिए। मैंने दो cup peanut लिया है। इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पे भून लेंगे। फ्लेम को आपको हाई नहीं करना है, पीनट का कलर चेंज नहीं होना चाहिए। इस तरीके से आप लो फ्लेम पे इसको भून लें। छिलके का हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा, देख सकते हैं आप, इसका कलर थोड़ा सा चेंज होने लगा है। और हाथों से इस तरीके से आप छू के देखेंगे थोड़ा सा इसका छिलका उतरने लगेगा। पीनट जब गर्म होता है उस टाइम पे छिलका नहीं उतरता है इसका, ठंडा होने के बाद आसानी से उतरता है। हम इसको ठंडा कर लेंगे पूरी तरीके से। जब तक पीनट ठंडा हो रहा है तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने एक पैन ले लिया है, उसमें एक cup sugar डालेंगे, आधा कप पानी डालेंगे। दो कप मैंने पीनट लिया है तो एक cup sugar लिया है और आधा कप पानी लिया है। जितना हमें पीनट लेना है उसका आधा हमें शुगर लेना है और शुगर का आधा हमें पानी लेना है। चाशनी को हमें एक तार या दो तार की नहीं बनानी है, बस इसको आपको चार से पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेना है। बस हल्की सी ये चिपचिपी हो जाएगी। आप हाथों से छुएंगे तो ये थोड़ी सी ऑयली टाइप की लगेगी। मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि कैसे आपको पता चलेगा कि चाशनी बन गई है। इस तरीके से आप छू के देखेंगे तो ये चिकनी हो जाएगी। और थोड़ा सा चाशनी और लेंगे। ये देखिए कुछ भी तार इसमें नहीं बन रहा है, बट ये थोड़ी सी थिक हो गई है, यानी कि चाशनी हमारी बन चुकी है। गैस को हम ऑफ कर देंगे, तब तक हम पीनट को ग्राइंड कर लेंगे। पीनट के छिलके को मैंने इस तरीके से हाथों से रब करके उतार लिया है। इसको क्लीन कर लेंगे हम। ये देखिए सभी पीनट को मैंने क्लीन कर लिया है। इसको चलेंगे अब हम ग्राइंड करने के लिए। एक साथ हम पीनट को नहीं ग्राइंड करेंगे। मैंने आधा आधा पीनट ग्राइंड किया है। अगर एक साइड ग्राइंड करेंगे तो ये पूरा अच्छे से ग्राइंड नहीं होगा, इतना हम बाद में ग्राइंड करेंगे। आपको पल्स मोड पे चलाते हुए पीनट को ग्राइंड कर लेना है। एक साथ ना चलाएं आप, नहीं तो पीनट पाउडर की जगह पीनट बटर बन जाएगा ये। ये देखिए पीनट पाउडर हमारा रेडी हो गया है। इसको हम एक बोल में निकाल लेंगे और बचे हुए पीनट को भी हम इसी तरीके से पल्स मोड में चलाते हुए ग्राइंड कर लेंगे। आप चाहे तो पीनट पाउडर को छान भी सकते हैं, बट मैंने इसको बिना छाने ही बनाया है। ये बिना छाने भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसमें हम डाल देंगे तीन इलायची। मैंने ग्रीन इलायची को थोड़ा सा क्रश कर लिया है, उसको पाउडर बना लिया है।
थ्री टेबल स्पून मैंने इसमें मिल्कपाउडर डाला है। मिल्कपाउडर डालने से थोड़ा पीनट का टेस्ट नहीं आएगा इसमें, इसलिए आप इसे ज़रूर डालें। अगर आप बिना इसके बनाना चाहते तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, बना सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। हम चलते हैं अब इसको चाशनी में मिक्स करने के लिए। चाशनी को मैंने फिर से थोड़ा सा गर्म कर लिया है। पाउडर को हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। peanut katli बनाना बहुत ही आसान है। घर पे आप आसानी से इसको बना सकते हैं और कभी मीठा खाने का मन है तो झटपट से ये बन के रेडी हो जाती है। आप इसे कंटिन्यू चलाते हुए ही पकाएं, वरना ये नीचे से लगने लगेगा। अगर नॉन स्टिकी पैन है तो उसमें भी आप बना सकते हैं, उसमें और आसानी रहेगी बनाने में आपको। इस टाइम पे इसमें हम डाल देंगे एक टीस्पून भर के घी। घी डालने से इसमें अच्छा सा टेस्ट आएगा और इसमें अच्छी सी शाइनिंग भी आएगी। बहुत ज़्यादा घी डालने की आपको ज़रूरत नहीं है, बस इतना घी इनफ है इसके लिए। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और एक रिबन कंसिस्टेंसी इसकी आने तक इसको हम पका लेंगे। देख सकते हैं ना आप, बिल्कुल परफेक्ट ये बन के रेडी हो गया है। गैस की फ्लेम को अब हम ऑफ कर देंगे और नहीं पकाएंगे, बट हमें इसको कंटिन्यू अभी भी चलाना है। अगर हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो ऊपर का इसका लेयर जो है वो हार्ड हो जाएगा, एक पपड़ी टाइप की जम जाएगी इसमें। इसको हम हाथ से चलाते हुए ठंडा कर लेंगे। देख सकते हैं पहले से ये काफ़ी थिक हो गया है, बट अभी भी ये गर्म है। इस तरीके से हाथों में घी लगा के आप टच कर लें। ये देखिए हाथों में नहीं चिपक रहा है, यानी कि ये हमारा Perfect Peanut का पेस्ट बनके रेडी हो गया है। अब हम एक प्लास्टिक ले लेंगे, आप चाहे तो पार्चमेंट पेपर, बटर पेपर कुछ भी ले सकते हैं जो आपके पास हो। एक प्लास्टिक पे अब हम घी लगा लेंगे हल्का सा, जिससे कि बैटर ना चिपके। थोड़ा सा घी लगा लें, बहुत ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको, हाथों से फैला लें। घी लगाने के बाद जो बैटर है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। बैटर हमारा काफ़ी हद तक ठंडा हो चुका है। गरम बैटर आप प्लास्टिक पे ना डालें। पूरे बैटर को हम इसमें ऐड कर देंगे। इस तरीके से अब हम प्लास्टिक को उठाते हुए फोल्ड करेंगे और इसको पूरी तरीके से ठंडा करेंगे। अभी ये डो बिल्कुल सॉफ्ट है। इसको धीरे धीरे इसी तरीके से फोल्ड करते रहेंगे तो ये और भी अच्छे से स्मूथ हो जाएगा और बिल्कुल ठंडा हो जाएगा और थोड़ा सा ये हार्ड हो जाएगा, जिससे कि आपको इसको बेलने में आसानी रहेगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं पहले से ये काफ़ी ठंडा हो चुका है और थोड़ा सा हार्ड भी हो गया है, जिससे हमें इसको बेलने में और शेप देने में आसानी हो। ये देखिए, हाथों में भी अब नहीं चिपक रहा है, लेकिन हल्का सा ये गर्म है, गुनगुना है मतलब। अब हम इसको शेप देंगे। हाथों में थोड़ा सा घी लगा लेंगे।
घी लगा लेंगे तो ये चिपकेगा नहीं।
बाबू ऐसे।
मेरा बेटा भी peanut katli बनाने आ गया बीच में। दूसरी प्लास्टिक को हम रख देंगे ऊपर। दूसरी प्लास्टिक में भी थोड़ा सा घी लगा लिया है और इसको हम पतला सा शेप दे देंगे जिस तरीके की peanut katli का शेप होता है। आप चाहे तो थोड़ा मोटा भी बना सकते हैं, बट मैंने इसको पतला ही बनाया है। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, बस इसको शेप ही देना है। बहुत ईजिली ये हो जाता है। ये देखिए, पूरे डो को मैंने फैला लिया है बेलन से इस तरीके से। ऊपर की प्लास्टिक को हम हटा देंगे और इसमें अब मैं लगाऊंगी सिल्वर वर्क। अगर आपके पास नहीं है तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको ऐसे ही रख दें थोड़ी देर के लिए और फिर इसको कट कर लें। मेरे पास सिल्वर वर्क था इसलिए मैंने इसमें लगा दिया है। peanut katli या काजू कतली में बहुत ही अच्छा लगता है ये देखने में। सिल्वर वर्क तो वैसे किसी भी मिठाई में बहुत अच्छा ही लगता है। ये देखिए, मैंने सारी peanut katli में इसको लगा लिया है अच्छे से। इसको अब हम एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। कोई पतला कपड़ा आप इसको ढांक दें और इसको सेट हो जाने दें अच्छी तरीके से। ये देखिए, ये बहुत अच्छे से सेट हो गया है, थोड़ा सा हार्ड हो गया है, जिससे कि इसे काटने में आसानी रहेगी। अब स्केल की मदद से आप इसको काट लें, जिससे कि ये बिल्कुल परफेक्ट शेप में कटेगी। मेरे पास एक स्केल था इसलिए मैंने इसको स्केल से काटा है, वरना आप इसको किसी लंबी सी स्पून रख के भी आप इसको कट कर सकते हैं। सभी peanut katli को हम इसी तरीके से शेप देते हुए कट कर लेंगे। ये देखिए कितनी परफेक्ट कटी है ना। स्केल रखने से बिल्कुल अच्छे से कट जाती है, ये कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होती है और सभी शेप बिल्कुल बराबर आता है। और साइड की जो है वो आप ऐसे ही खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा वेस्ट भी नहीं होता है साइड में इसमें। ये देखिए प्लास्टिक से ये आसानी से निकल रही है, बिल्कुल भी नहीं चिपकी है, देख सकते हैं। चलते हैं हम इसको प्लेट में लगा लेते हैं। ये देखिए मैंने प्लेट में इसको अच्छे से सजा लिया है, बहुत ही सुंदर लग रही है देखने में और जितनी ये देखने में सुंदर है उतनी ही खाने में भी अच्छी है और बहुत ही सॉफ्ट बनी है, देख सकते हैं आप इसे। peanut katli हमारी बिल्कुल परफेक्ट बनी है। अभी ये थोड़ी सी सॉफ्ट है, बट इसे थोड़ी देर और आप रखेंगे तो ये थोड़ी सी और हार्ड होगी, बट उतनी ज़्यादा नहीं होगी, जैसे काजू कतली रहती है बिल्कुल वैसे ही रहेगी। कोई भी फेस्टिवल हो इस तरीके की आप मिठाई को बना सकते हैं, काफ़ी कम दाम की रहती है और देखने में काफ़ी सुंदर लगती है। रेसिपी आपको कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा इस रेसिपी को। और हमारी ये रेसिपी अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.